कि महादलित समुदाय के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति से राष्ट्रीय झंडा फहरा करके सामाजिक परिवर्तन की पटकथा लिखी है। तो जो बोलिएगा शराबबंदी फेल, वह डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की नीतियों के खिलाफ।
नमस्कार, The India Top देख रहे हैं आप। आज भीमराव अंबेडकर जो संविधान निर्माता हैं, उनका महापरिनिर्वाण दिवस था। इसको लेकर तमाम पार्टी कार्यालय में कार्यक्रम किए जा रहे थे। ऐसे में जदयू के प्रदेश कार्यालय में भी आज कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। आप तस्वीरों में देख सकते हैं। सबसे पहले भीमराव अंबेडकर के मूर्ति पर माल्यार्पण किया गया, पुष्पांजलि दी गई। उसके बाद तीन दलित जो लोग हैं उनको बुलाया गया था, उनको सम्मानित किया गया। ये वो लोग हैं जो मुख्यमंत्री के सामने झंडा तोलन कर चुके हैं, जिसको लेकर अब जदयू की तरफ से बयान आया है कि भीमराव अंबेडकर की जिन बातों को लेकर हम लोग चलते हैं उन बातों को विपक्ष लेकर नहीं चलता है। साथ ही साथ शराबबंदी के मुद्दे पर भी जदयू के मुख्य प्रवक्ता और एमएलसी neeraj kumar ने विपक्षी दलों पर निशाना साधा है और कहा है कि इस तरह की जो बातें लगातार निकल कर सामने आ रही हैं तो हम लोग भीमराव अंबेडकर के पदचिन्हों पर चलने वाले हैं। हम लोग दलितों का सम्मान करते हैं और लालू यादव दलितों का माथा मुड़वा देते थे। आप ये वीडियो देखिए क्या कुछ कह रहे हैं neeraj kumar।
तेजस्वी यादव ट्विटर परिवार के एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, जिनका बिहार की सरजमी पर कम प्रवास होता है, तो उस पर बहुत मंतव्य देने का जरूरत नहीं। और आज का दिन, आज डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का परिनिर्वाण दिवस है। माननीय nitish kumar जी ने इस देश के दलित विमर्श में एक ऐसा घटनाक्रम, घटना चक्र की शुरुआत की 2011 से कि महादलित समुदाय के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति से राष्ट्रीय झंडा फहरा करके सामाजिक परिवर्तन की पटकथा लिखी है। और जो लोग शराबबंदी फेल बोलते हैं, वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा लिए गए 22 प्रतिज्ञा में एक यह भी प्रतिज्ञा है, शराब और मादक द्रव्य के खिलाफ है। तो जो बोलिएगा शराबबंदी फेल, वह डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की नीतियों के खिलाफ बोलिए।
तो देखा आपने किस तरीके से neeraj kumar ने विपक्षी दलों पर करारा हमला बोला है। साथ ही साथ शराबबंदी के मुद्दे पर भी विपक्ष से सवाल पूछा है और कहा है कि वो बताएं कि भीमराव अंबेडकर जिन 22 प्रतिज्ञा को लेकर आगे बढ़ रहे थे उसमें शराबबंदी था कि नहीं था। अगर विपक्षी दल अभी भी शराबबंदी को लेकर बातें नहीं मान रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो भीमराव अंबेडकर की बातों को नेग्लेक्ट कर रहे हैं, भीमराव अंबेडकर की बातों को नहीं मान रहे हैं, उनके पद चिन्हों पर नहीं चल रहे हैं। तो देखने वाली बात ये होगी कि इस मामले को लेकर अब जदयू की तरफ से बयान आया है तो इसकी प्रतिक्रिया क्या कुछ निकल कर सामने आती है। आप बन रहिए हमारे साथ, बहुत बहुत धन्यवाद।